पानी भरने के विवाद में वृद्धा की धारदार हतियार से हत्या जिसमें देखते ही देखते भयंकर रूप से मारपीट शुरू हो गई जिसमें गाउं के ही छोटे लाल और उसका पुत्र आजे रेदास ने धारदार हतियार से मारना शुरू कर दिया जिसमें पंचा कुमार लगबख 55 वर्ष की मौके पर ही मौत हो गई और उसकी पपनी जै देख सदर अस्पिताल के लिए रेफर किया जा रहा है पुलिस ने आरोपित छोटे लाल कोरी उसके बेटे नवलकिशोर अजे वह बहु पूजा पर हत्याव मारपीट कर घायल कर देने की एफायार दर्ज कर ली गई है और आरोपितों की गिरफतारी का प्यास किया जा रह में सरकारी नल्ट से पानी खरने को लेकर के दो पच्छों में मारपीट हो गई इसमें एक व्रत्य की म्रत्य हो गई है इस समंद्ध में दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया है अभियोग पंजीकरत कर आगे की विधिक कारवाई की जा रही है